So hey guys, यह मेरे हाथ पे है GoPro Hero 10, जो कि बहुत लोग का ड्रीम कैमरा भी है, ठीक है, और बहुत लोग यह लेने के वारे में सोच भी रहा है, क्योंकि यह बहुत अच्छा option होता है, अगर आप Moto Vlogging या फिर ऐसा कोई पैशन YouTube में फॉलो करना चाते हैं, और आप चाते हैं कि बहुत आपका budget ज्यादा हो, यूँकि GoPro अल्रेटी बहुत ज्यादा महेंगा आता है, और यह Hero 10 है, Hero 11 और Hero 12 में भी यह वाला सेम वाला प्रोसेसर आता है, तो आपको अगर GoPro लेना है, तो पहले मेरा यह वाला वीडियो जरूर देख लीजिए, कि यह सारे problems आपको बाद में बहुत ज़्यादा का ख्लीब देने वाला है, जो मैंने पीस किया है, क्योंकि इतने सारे पैसे देने के बाद, अगर यह problems आते हैं, क्यूकि काफी महंगा आता है GoPro, तो यह सारे problems मुझे लगता है कि GoPro को सही करना चाहिए, तो आपके लिए better options भी हो ज़कते हैं, कोई भी camera आप research कर पर यह वाला वीडियो गोप्रो लेने से पहले ज़रूर देखिए, पहला जो problem है GoPro Hero 10 के साथ, वो मुझे लगता है बहुत एक बड़ा problem है, कि GoPro Hero 10 बहुत ज्यादा heat होता है, और यह heating issue आपको बहुत ज्यादा sufferings देने वाला है, क्योंकि अगर आप chest mount में cycling के लिए या फिर head mount में यूज करने वाले हो इसको, ठीक है, तो आप वो heat literally feel कर सकते हो कुछ देर के बाद बहुत ज्यादा camera heat होने लगता है, कि जो कि होना नहीं जए है, कि आप इतने महेंगे camera को use कर रहे हो, फिर भी अगर GoPro में इतना heating issue होता है, जो कि होता है GoPro में, अच्छी बात नहीं होती है, heating issues के लिए कभी कभी इतना ज्यादा हीट हो जाता है, इतना ज्यादा camera हीट हो जाता है कि आपको लगने लगता है कि क्या यह camera सही है, क्या यह camera का इ 창सरा अवी brass होना वाला है, क्यूंकि बहुत ज्यादा हीट होता है, अगर आप GoPro यُज़ स SummonEM, आपको पता हो गई हो द आप एक्सपेक्ट करते हो कि GoPro आपको कम से कम एक धाई घंटे की recording time दे पर जो की नहीं देता यह camera यह battery बिलकुल भी नहीं देता, जो default आता है वो तो बिलकुल भी नहीं देता, बैटरी लाइफ बहुत ही खराब है कि कै, तो मुझे लगता है कि बैटरी लाइफ इंप्रूफ charging time भी बैटरी लाइफ से बहुत ज्यादा लगता है कि मैं थोड़ा सा ऐसा होता है मेरे साथ मतलब मेरा थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है वो आप माइन मत कीजिए पर charging time भी बहुत ज्यादा है कि मतलब इतना ज्यादा charging time होना नहीं चाहिए charging time करीब करीब 5 घंटे का है पर जाके दो गंटे रिकार पाते हो यह अच्छी बात नहीं होती है तो मुझे लगता है कि charging time और battery life दोनों ही इंप्रूब करना बहुत ज्यादा ज़रूरी है का company के लिए कि इतना ज्यादा पे कर रहे है लोग इसके लिए प्रसिवी के लिए जिन लोगों ने motor vlogging का सोचा ह है gopro लेके फिर gopro से motor vlogging करते हूं उनको पता होगा कि यह जो इसका जो front वाला जो screen है और इसका जो lens है इन दोनों में जो ओस जंती है ना भाई winter की बात नहीं है भाई अभी अगर बारिश के मोसम में भी आप निकलते हो ना बारिश के मोसम में आप निकल रहे हो camera लेके अच जमता है जो कि camera quality या फिर video quality को बहुत जादा एक तरता है जो अच्छी बात नहीं होता है क्योंकि हमको चाहिए video quality ठीक है यहां पे ओस जम रहा है भाई यह totally sealed होना चाहिए ठीक है अच्छी बात नहीं है ठीक है यह वाला इतना महंगा जो camera है इसको लेके अगर आपका मतलब गोस जम रहा है तो यह अच्छी बात नहीं है क्योंकि इतना महंगा camera के साथ आप यह वाला quality का sacrifice तो नहीं कर सेख़़ए और पाच्पा जो problem है इस camera के साथ हो है low light performance ठीक है Sony का sensor तो दिया हुआ है इसके अंदर processor दिया हुआ है पर फिर भी इसका low light performance उतना खास नहीं है ठीक है अगर आपको मतलब sunrise या पर sunset के जो views है वो अगर लेने है तो इतना ज्यादा अच्छा नहीं आता है ठीक है मैं पहली आप 5.3K पर भी recording करो फिर भी यह ज्यादा camera मतलब यह camera उतना ज्यादा अच्छा quality deliver नहीं कर पाता है ठीक है क्यों पता नहीं पर बहुत ज्यादा मतलब शायद यह camera का sensor छोटा है इस वज़ा से हो चाकता है पर low light performance उतना अच्छा नहीं है ठीक है वो है कि इसका mic connectivity क्योंकि आपको जो microphone adapter खरीदना पर देगा न गोप्रो के website से या पर गोप्रो से वो काफी expensive आता है INR में करीब करीब 8000 रुपीया ठीक है जो काफी expensive होता है ठीक है और USB-C जो adapter होते है आप उसके साथ mic इसके मतलब connect नहीं कर सकते है motor vlogging के लिए ठीक है तो अगर आपको इसके साथ कै कैसे mic connect करना है वो जानना है अगर मतलब उतना expensive ना जाके आप GoPro ले चुके है पर आपको motor vlogging करना है और आपको जानना है कि आप mic के साथ कैसे audio connect कर सकते है और audio एकदम अच्छे से clear quality crisp quality के audio record कर सकते है अगर आपको वो जानना है तो आप जरूर comment में बताएए मुझे क्योंकि म मेरे पास एक नुस्का है मतलब जो जुगार है ठीक है अगर आप adapter ले सकते हैं अगर आपके पास प्रैसा है तो बहुत अच्छा हुआ ठीक है पर अगर आपके पास नहीं है फिर जाके मैं आपके साथ वो वाला जो मैं जो तरीकी वीउस करता हूँ ठीक है specifically motor vlogging के लिए वो टेकनीक चाहिए की नहीं और अगर आपके पास पैसा है तो adapter खरी सकते हैं पर ये वाला एक बहुत बड़ा इशु है क्योंकि आप इतना expressive microphone adapter नहीं ले सकते हैं मतलब सब तो effort नहीं कर सकते हैं ठीक है so hope you like the video and if you did do not forget to subscribe and follow me on my social media